हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, जो आज की वीडियो का कंटेंट है वो जो UPHESC में जो वैकेंसी निकली है ASSISTANT PROFESSOR की, तो उससे संबंधित आज का कंटेंट है। और आज के कंटेंट में जो फर्स्ट यूनिट है UPHESC की ASSISTANT PROFESSOR की फर्स्ट यूनिट जो है समसामयिकी मुद्दों से संबंधित है। तो इसमें जो आपका फर्स्ट टॉपिक है वह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों से संबंधित है। तो इसमें जो मैं पहले लेकर आई हूँ आपके लिए राष्ट्रीय मुद्दे लेकर आई हूँ, राष्ट्रीय परिदृश्य से, ठीक है। और इसमें आपके जो क्वेश्चंस बनेंगे 83 के आसपास आपके क्वेश्चंस बनेंगे। दो पार्ट में आपको ये वीडियो मिलेगी और पहले पार्ट में आपको 41 और फिर दूसरे पार्ट में आपको 41, इस तरह से आपके 83 क्वेश्चंस के राष्ट्रीय मुद्दों की तैयारी बड़े अच्छे से हो जाएगी। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अगर आपने अभी तक जो है लाल बटन नहीं दबाया है तो दबा दीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो ये कर दीजिए। और लाइक प्लस एस तो बनता है, क्योंकि आप जैसे और हम जैसे कई हैं जो ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी कर रहे हैं यूपी के लिए, तो उन तक ये कंटेंट पहुँचे। और इसमें कोई भी आपका फ्री ऑफ कॉस्ट सारी तैयारी चल रही है हिंदी मिरर की तरफ से। आपकी देख लीजिए, इसमें जो है हिंदी मिरर की प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो आपको ASSISTANT PROFESSOR करके UPHESC की प्लेलिस्ट मिलेगी। एक में 75 वीडियो हैं, एक में 45 वीडियो हैं, तो उनको भी आप ज़रूर देखिए। अगर आप आज ही जुड़े हैं चैनल से, इसलिए मैंने ये दोनों प्लेलिस्ट आपको बताई हैं। तो तैयारी कीजिए हिंदी मिरर के साथ और बने रहिए। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना शुरू की है? तो ये राज्य सरकार जो मुख्यमंत्री उद्यमी योजना शुरू की है, ये शुरू की है बिहार ने, ठीक है। प्रश्न का आंसर लगा लीजिए और जो क्वेश्चंस मैं बोल रही हूँ उसमें आप अपने आप भी सोचिए कि आंसर क्या जा सकता है। ये आपकी तैयारी का एक प्लेटफॉर्म भी है कि आप अभी तक कितना तैयार कर चुके हैं और आप अपने पेपर के लिए कितने तैयार हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो 9 जून 2021 को राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना के प्रारूप को मंजूरी प्रदान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा मीटर्ड कृषि उपभोक्ताओं को बिजली के बिल पर प्रति माह रुपये एक हज़ार और अधिकतम रुपये बारह हज़ार प्रति वर्ष अनुदान किया जाएगा। इससे प्रतिवर्ष 1450 करोड़ का वित्तीय भार आएगा। नेक्स्ट है पॉइंट, इस योजना का लाभ जून 2021 से प्राप्त होगा। तो अब हमें इस क्वेश्चंस में क्या बताना है कि सही नहीं है मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना से संबंधित। तो दूसरे का आपका आंसर जाएगा डी, इसी का आंसर भी डी जाएगा। तो इस योजना का जो है इस योजना का जो है लाभ जून 2021 से प्राप्त होगा, ये सही नहीं है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन, हरियाणा में शुरू की गई प्राणवायु देवता पेंशन योजना के तहत सरकार पिछहत्तर वर्ष से ऊपर के वृक्षों को रख रखाव के लिए प्राणवायु देवता के नाम पर प्रति वर्ष कितनी राशि की पेंशन राशि प्रदान करेगी? बहुत अच्छा प्रश्न है, बन सकता है आपके एग्जाम में। तो तीसरे का आंसर आपका जाएगा दो हज़ार पाँच सौ, यानी कि ढाई हज़ार राशि की पेंशन प्रदान करेगी। किनको, ये देख लीजिए अच्छे से। और पिछहत्तर वर्ष से ऊपर के जो वृक्ष हो चुके हैं उनके रख रखाव के लिए प्राणवायु देवता के नाम पर, ठीक है। बहुत अच्छा प्रश्न है, अच्छे से समझिए। प्रश्न क्या है हम अच्छे से नहीं समझते हैं और फिर हम जो है कंफ्यूज हो जाते हैं एग्ज़ाम में जाकर। जब हम प्रश्नों को हम सोचते हैं हम उत्तर को बड़े अच्छे ढंग से पढ़ें, लेकिन हम प्रश्न को अच्छे से नहीं पढ़ते हैं। तो प्रश्न को भी बहुत अच्छे से पढ़ें, फिर आंसर कहीं ना कहीं आपको क्लिक करता ही है। चलिए आगे देखते हैं, किस राज्य में प्रतिभावान पात्र विद्यार्थियों को विभिन्न प्रोफेशनल कोर्स एवं प्रतियोगी परीक्षाओं की उत्कृष्ट तैयारी हेतु मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना को लागू करने की स्वीकृति प्रदान की गई है? ये भी प्रश्न बहुत अच्छा है। फोर्थ का आपका आंसर जाएगा डी, राजस्थान। ठीक है, और अच्छे से समझिए प्रश्न क्या है। प्रतिभावान पात्र जो विद्यार्थी हैं उनके प्रोफेशनल जो कोर्स हैं प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना को लागू किया है किसने? राजस्थान ने। अब आते हैं पांचवें क्वेश्चंस पर आपके। जून 2021 में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में बिहार की लड़कियों के लिए कितना आरक्षण प्रदान करने की घोषणा की? बहुत अच्छा वर्क किया इन्होंने लड़कियों के लिए, लेकिन हमें देखना है कितने प्रतिशत की उन्होंने घोषणा की है। तो यह घोषणा उन्होंने की है थर्टी थ्री परसेंट की। किसके लिए? लड़कियों के लिए, जो बिहार में आरक्षण प्रदान करेंगी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नीति आयोग के एस डी जी, सब पता है ये सबको, सभी को कि एस डी जी क्या है। भारत सूचकांक 2020-21 में निम्न में से किस राज्य ने अपना शीर्ष स्थान बरकरार रखा है? तो जो एस डी जी आपके सब डिवीज़न, जो आपके ये एस डी जी भारत सरकार सूचकांक है, इसमें बिहार, पंजाब, झारखंड या फिर केरल, तो बताना है। तो सिक्स का आंसर आपका जाएगा डी, केरल। केरल ने एस डी जी जो भारत सूचकांक के प्रोग्राम है उसमें शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार ने हाल ही में घोषणा की कि ऐसे स्थान बच्चों के नाम पाँच लाख समावधि सावधि जमा की जाएगी जिनके माता-पिता में से किसी एक की कोविड नाइन्टीन की वजह से मौत हुई है?
तो ये भी कार्य बहुत अच्छा किया गया, लेकिन देखना है किस राज्य के द्वारा किया गया है। तो यह किया गया है महाराष्ट्र के द्वारा, ठीक है, अनाथ बच्चों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में लड़कियों के लिए कितने, ये प्रश्न आपका हो चुका है, ये रिपीट हो रहा है यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं। तो इसका आंसर आपको पता ही है, मैंने भी बताया ही था कि आपका थर्टी थ्री परसेंट है। अब आते हैं नाइन पर। नाइन क्वेश्चन देख लीजिए, किस राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर से निपटने हेतु संजीवनी परियोजना शुरू की गई? ये भी प्रश्न काफ़ी अच्छा है। नाइन का आपका आंसर जाएगा हरियाणा, ठीक है, दूसरी लहर से निपटने के लिए। तो दूसरी लहर लगभग ख़त्म ही हो चुकी है। अब किसी राज्य सरकार ने अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है, अंकुर नाम की योजना शुरू की है किस राज्य ने? तो दसवें का आपका आंसर जाएगा डी, मध्य प्रदेश ने। अब आते हैं अलेवन पर, क्या है अलेवन क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एन एच ए, एक चीज़ और देखा करें आप लोग, जो शॉर्ट फॉर्म होती है और फुल फॉर्म होती है उनको भी ज़रूर नोट डाउन करें, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है आपका। तो ये जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण है इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है? एन एच ए ने तेलंगाना में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना लागू करने हेतु एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। किस किस ने किए? तेलंगाना ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन जन आरोग्य योजना। इस योजना से तेलंगाना तेलंगाना के जुड़ने से अब कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में यह योजना लागू हो गई है? कौन सी योजना? प्रधान आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। और लगभग सभी प्रदेशों ने इसको मान लिया है और काफ़ी अच्छा वर्क भी चल रहा है इस पर। तो ग्यारह का आपका जाएगा टी थर्टी थ्री है ना। अब आते हैं आपके ट्वेल्व क्वेश्चंस पर, क्या है? किस मंत्रालय ने युवा लेखकों को प्रशिक्षित करने के लिए युवा प्रधानमंत्री योजना की शुरुआत की है? तो ये भी अच्छी योजना है। तो शिक्षा मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, गृह मंत्रालय, फिर रक्षा मंत्रालय। तो भाई आप देख लीजिए सीधा सीधा आंसर आपका क्या बनेगा। भाई जब ये संबंधित है किससे, युवा लेखकों से प्रशिक्षित करना है, तो क्या होगा? शिक्षा मंत्रालय से ये संबंधित होगा। अब आते हैं थर्टीन पर, निम्न में से किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी में अपने माता पिता को खोए जाने मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना की घोषणा की है? तो कुछ पोर्शन इसका आप एक जो है प्रश्न का थोड़ा बहुत पार्ट आप ऊपर भी पढ़ चुके हो, लेकिन यहाँ थोड़ा बदल कर आया है प्रश्न थर्टीन, तो ये है असम, ठीक है। अब आते हैं ट्वेल्व पर, क्या कहता है ट्वेल्व क्वेश्चन आपका? नीति आयोग द्वारा तीन जून 2021 को एसडीजी भारत सूचकांक एवं डैशबोर्ड 2020-21 का तीसरा संस्करण जारी किया गया।
इसे संबंधित निम्न कथनों पर हमें विचार करना है। ठीक है, एसडीजी तो मालूम ही होगा सबको, अगर नहीं पता है तो पूछ लीजिए, एसडीजी गोल है ये। तो यह सूचकांक प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के लिए 16 सतत विकास लक्ष्य हैं, ठीक है, पर लक्ष्य वार स्कोर की घोषणा करता है। भारत का समग्र स्कोर 2019 के तहत 60 से बढ़कर 2020 से 66 हो गया है। समग्र एसडीजी भारत सूचकांक में शामिल अग्रणी राज्यों में केरल शीर्ष स्थान पर प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों इस प्रश्न में जो है एक तो आपको बिल्कुल पता ही होगा 14 में, क्योंकि बिल्कुल जस्ट अभी आपको बताया है मैंने, तो 14 का आपका आंसर जाएगा डी, ये सभी। 13 तो था ही है ना, और ये भी हमें मालूम ही है कि ये जो गोल हैं ये 16 हैं और इसमें 2019 से 60 से बढ़कर कितनी हो गई है, 2020 में 66 हो गया है। तो काफ़ी अच्छा इन पर वर्क चल रहा है और ये आपको सारे गोल भी याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से कि कभी-कभी इनके नंबर भी आप लोगों से पूछ लेते हैं कौन से नंबर पर कौन सा है। निम्न में से किस राज्य के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने संपत्ति क्षति वसूली विधेयक 2021 को मंजूरी दे दी है? तो 15 का आपका आंसर जाएगा ए, हरियाणा ने। गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत ने कितने अन्य विधेयकों के साथ गुजरात धर्म स्वतंत्रता संशोधन विधेयक 2021 को अपनी स्वीकृति दे दी है? तो 16 का आपका आंसर जाएगा डी सेवन, ठीक है। अब आते हैं 16 तो आपका हो चुका है, चलिए 17 देखते हैं। किस राज्य में वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने हेतु मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना शुरू करने का निर्णय लिया गया है? तो इससे संबंधित एक प्रश्न ऊपर भी बना था आपका, लेकिन वो दूसरे तरीके का प्रश्न था, ये दूसरे तरीका का है वृक्षारोपण से संबंधित। तो 17 का आपका जाएगा बिहार। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किस राज्य में घर पर आइसोलेशन में रह रहे मरीजों के अनुसरण के उद्देश्य से H I T home isolation tracking Covid app launch किया गया? 18 का मध्य प्रदेश, बिहार, हरियाणा या फिर कर्नाटक, सोच लीजिए इन चारों में से आपका आंसर कौन सा सही जा रहा है। तो 18 का अगर आपने लगाया है बी बिहार तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे देखते हैं। किस राज्य में कोविड संक्रमित मरीजों को बेहतर उपचार और आवश्यक चिकित्सीय संसाधन ऑनलाइन माध्यम से उपलब्ध कराने हेतु अमृत वाहिनी वेबसाइट ऐप और चैटबॉट का लोकार्पण किया गया? तो दोनों को ध्यान से सुन लीजिए, कौन सा है अमृत वाहिनी वेबसाइट और चैटबॉट का। तो ये किसने किया? झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर हरियाणा? आपने सोच लिया होगा अपना आंसर। तो 19 का अगर आपने सोचा है ए झारखंड तो बिल्कुल सही आंसर जा रहा है आपका। तैयारी अच्छी है। चलिए देखते हैं किस राज्य के मुख्यमंत्री ने या वात्सल्य योजना की घोषणा की।
बिहार ने, उत्तराखंड ने, झारखंड ने या फिर असम ने? तो ट्वेंटी का अगर आप लगा रहे हैं क्या बी उत्तराखंड, तो बिल्कुल सही है। अब आते हैं आपके ट्वेंटी वन पर। छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित छत्तीसगढ़ महतारी दुलार योजना 2021 के तहत कक्षा नौ से बारहवीं तक के बच्चों की कितनी राशि छात्रवृत्ति छात्रवृत्ति के रूप में प्रति माह दिए जाने का प्रावधान है? पाँच सौ, एक हज़ार, पंद्रह सौ या फिर दो हज़ार। छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल ने जो ये दिया है ट्वेंटी वन का आपका आंसर जाएगा बी, एक हज़ार रुपया, ठीक है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के लिए कितनी राशि के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? दस करोड़ की, पंद्रह करोड़ की, बीस करोड़ की या फिर पच्चीस करोड़ की? तो सोच लीजिए कितने करोड़ की की है। तो ट्वेंटी टू का आपका ए दस करोड़ की की है। अब आते हैं ट्वेंटी थ्री, किस राज्य में राज्य के समस्त आर्थिक रूप से कमजोर परिवार को निःशुल्क कोविड उपचार सुविधा उपलब्ध कराने उद्देश्य से मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना शुरू की गई है? तो निःशुल्क ये शुरू की गई है ट्वेंटी थ्री का बी मध्य प्रदेश की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिए गए निम्न से किस आरक्षण को खारिज कर दिया गया है? ये प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर नोट डाउन करके रखें। नौकरी एवं शिक्षण संस्थानों में 50 प्रतिशत से ज़्यादा मराठा आरक्षण, नौकरी एवं शिक्षण संस्थानों में सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा मराठा आरक्षण, या फिर नौकरियों एवं शिक्षण संस्थानों में 20 प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 24 का आपका आंसर जाएगा ए, नौकरियों एवं शिक्षण संस्थानों में 50 प्रतिशत से ज़्यादा मराठा आरक्षण। ये सही नहीं है। अदर स्टेट के भी अगर फॉर्म डालते हैं, एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं, तो उनके लिए भी कुछ तो हो, है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं किस राज्य में 2 अप्रैल 2021 को बाल हृदय योजना शुरू की गई? तो कहाँ शुरू की गई? छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश? तो आपका आंसर इसमें जाएगा बिहार। बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी। अब आते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 की रिपोर्ट में भारत को निम्न में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 102 या 142 या 132वां या 105वां? तो 26 का अगर आपने सोचा है आंसर बी एक सौ बयालीसवां, तो बिल्कुल सही है और ये प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट, नोट डाउन जरूर करें। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह द्वारा घोषित राज्य का तेईसवां जिला कौन सा है? ये भी प्रश्न काफ़ी अच्छा है, इसको भी नोट डाउन करें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बरनाला, रूपनगर, मालेर कोटला या फिर नवान शहर। तो 27 का आपका जाएगा सी, मालेर कोटला। बहुत अच्छा प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तेलंगाना सरकार ने कृषि में कृषि में शाकनाशी ग्लाइफोसेट के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है। प्रतिबंध का उल्लंघन करने वाले किसी भी व्यक्ति को किसी अधिनियम के तहत दंडित किया जाएगा। तो यहाँ हमें अधिनियम बताना है कि जो इसका उल्लंघन करेगा उसको किस अधिनियम के तहत क्या किया जाएगा, दंडित किया जाएगा। कीटनाशक अधिनियम 1965, कीटनाशक अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ, कीटनाशक अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, कीटनाशक अधिनियम उन्नीस सौ बयासी। तो आपका आंसर अगर आपने सोचा है 28 का बी, कीटनाशक अधिनियम 1968, तो बिल्कुल सही जा रहे हैं। प्रश्न भी बहुत अच्छा है, देखते रहिए कितने नंबर आपके बन रहे हैं और आप अपने आप को कितना आंक रहे हैं तैयारी के लिए। ज़्यादा टाइम नहीं बचा है आपके एग्ज़ाम में। मैंने बताया ना, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तैयारी कीजिए अच्छे से और टाइम टू टाइम आपको वीडियो भी और मिलती रहेंगी न्यू कंटेंट की। राज्यसभा ने 24 मार्च 2021 को दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र शासन संशोधन बिल 2021 पारित किया। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार करना है। यह विधेयक 22 मार्च 2021 को लोकसभा में पास हुआ था। यह विधेयक दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र शासन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे संशोधित करना करता है। विधेयक में प्रावधान है कि विधानसभा द्वारा बनाए गए कानून में सरकार शब्द का अर्थ लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी से होगा। उपरोक्त कथन में से कथन सही है। यहाँ पर हमारे ऑप्शन है, देख लीजिए कौन कौन से हैं। एक दो सही है, दो तीन सही है, एक तीन सही है, या फिर ये सभी सही है। कथन आपको एक बार और मैं दिखा देती हूँ। यहाँ पर एक दो तीन कथन है, तो यहाँ पर हमें बताना है कौन सा सही है। क्वेश्चंस मैंने आपको समझा दिया है। तो अगर आपने आंसर सोचा है इसमें डी, तो बिल्कुल सही है, ये सारे ही कथन सही हैं। अब हमारा काम क्या बनता है, इन तीनों कथनों को बहुत अच्छे से हम पढ़ेंगे, याद करेंगे, क्योंकि प्रश्न यहाँ से भी बन जाता है, है ना। अब आते हैं आपके थर्टी क्वेश्चंस पर। Stockholm International Peace Research Institute द्वारा, अब देखिए एक शॉर्ट फॉर्म यहाँ पर आपको मिल गई है और यहाँ पर फुल फॉर्म है, इसको ज़रूर याद कीजिए। जारी विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियाँ रिपोर्ट 2020 के अनुसार विश्व के सर्वाधिक सैन्य खर्च करने वाले देशों में भारत का कौन सा स्थान रहा है? किसकी रिपोर्ट के अनुसार? Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार। तो ये पहले, दूसरे, तीसरे, पांचवें, तो थर्टी का आपका आंसर जाएगा सी, तीसरे, है ना। अब आते हैं थर्टी वन पर। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में महाशिवरात्रि पर्व को स्थानीय रूप से हेरात के रूप में जाना जाता है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ या फिर जम्मू कश्मीर। तो थर्टी वन का अगर आपने लगाया है डी, जम्मू कश्मीर, तो बहुत अच्छा प्रश्न है। ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26-27 मार्च 2021 के मध्य किस देश की यात्रा पर रहे? कहाँ रहे? चीन, जापान, बांग्लादेश या फिर श्रीलंका? तो थर्टी टू का अगर आप सोच रहे हैं सी बांग्लादेश, तो बिल्कुल सही, और आपको रीजन भी पता है क्यों रहे, है ना। अब आते हैं किस राज्य ने एथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 का शुभारंभ किया है? एथेनॉल के बारे में सभी को पता होगा क्या है ये। झारखंड, बिहार, पंजाब, दिल्ली। तो थर्टी थ्री का आंसर आपका जाना चाहिए बी, बिहार, है ना।
देखा बिहार में अब कितना काम हो रहा है। चलिए आगे चलते हैं। किस राज्य में दीनदयाल अंत्योदय रसोई योजना का दूसरा चरण शुरू किया गया? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या फिर बिहार? तो थर्टी फोर का अगर आप सोच रहे हैं आंसर बी तो बिल्कुल सही। देख लीजिए अभी तक आपके नंबर कितने बने हैं और आपने आपको आप कहाँ पाते हैं एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। अब आते हैं वैश्विक लैंगिक भेद अनुपात रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों की सूची में भारत 28 पायदान फिसलकर कितने स्थान पर पहुँच गया? किसमें? वैश्विक लैंगिक भेद अनुपात में, और जो रिपोर्ट है 2021 की, तो एक सौ बयालीसवें, एक सौ पैंतालीसवें, एक सौ चालीसवें, एक सौ अड़तालीसवें, तो एक सौ छप्पन देशों की सूची में भारत पहुँच चुका है। कहाँ? आपने सोचा है अगर एक सौ चालीसवां तो बिल्कुल सही है। प्रश्न एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है, नोट डाउन जरूर करके चलें। कौन सा राज्य सरकार चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने वाले देश का पहला राज्य बन गया? थर्टी सिक्स क्वेश्चंस पर हम आ चुके हैं। अब आप देख लीजिए कितने नंबर आपके बन चुके हैं, राजस्थान, बिहार, पंजाब या फिर झारखंड। तो थर्टी सिक्स का आंसर सोचा है ए राजस्थान, तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी सिक्स यहाँ रिपीट हो रहा है, थर्टी सेवन हम देखते हैं। केंद्र सरकार ने नए वाहनों की खरीद से पहले पुराने वाहन के स्क्रैप सर्टिफिकेट जमा करने पर कितने प्रतिशत कर छूट का प्रस्ताव रखा है? बहुत अच्छा काम किया है। तो देखते हैं twenty percent, twenty five percent, thirty five percent या फिर टेन परसेंट। तो यहाँ पर केंद्र सरकार ने क्या प्रस्ताव रखा है, कितने प्रतिशत का? थर्टी सेवन का अगर आपने सोचा है बी ट्वेंटी फाइव परसेंट तो बिल्कुल सही है। प्रश्न भी अच्छा है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नोट डाउन करके रखें। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद शादी के लिए जबरन धर्मांतरण पर कानून पारित करने वाला देश का तीसरा राज्य निम्न में से कौन बन गया है? पहला यूपी हो गया, फिर आपका एमपी हो गया, अब कौन है? बिहारी, झा-, बिहार, झारखंड, कर्नाटक या फिर गुजरात। तो थर्टी एट का आपका आंसर जाएगा डी, गुजरात तीसरा राज्य बन गया है। किसका? धर्मांतरण पर कानून पारित करने वाला। आगे आते हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा आईपी सूचकांक 2021 में भारत में निम्न में से कौन से स्थान पर है? आईपी, ठीक है, बौद्धिक संपदा अंतर्राष्ट्रीय, तैंतालीसवें, छत्तीसवें, चवालीसवें या फिर चालीसवें। तो थर्टी नाइन का आपका जाएगा डी, चालीसवें स्थान पर रहा कौन? भारत 2021 के सूचकांक के अनुसार। लास्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 मार्च 2021 को विश्व जल दिवस के अवसर पर किस अभियान की शुरुआत की? बहुत अच्छा प्रश्न है और बिल्कुल करंट में बन रहा है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आप 99 में लेकर चलिए, यानी कि 99 मतलब समझ रहे हो, 99% में ही आपका प्रश्न का आंसर बन सकता है। जल शक्ति अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ शक्ति अभियान, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 40 का सभी को पता है कि विश्व जल दिवस से संबंधित है, तो जल से ही संबंधित ये प्रश्न का आंसर बनना चाहिए, है ना? और सभी को पता है 22 मार्च को हम मनाते हैं जल दिवस, है ना? अब आते हैं 41 पर। 41 प्रश्न आपका है, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने 10 मार्च 2021 को 3000 एचपी के गेज लोकोमोटिव को मोजाम्बिक के लिए हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस लोकोमोटिव के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर कथन थोड़ा आपको नहीं दिए गए हैं, तो 41 का आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। थोड़ा इसमें टॉपिक्स थे, क्वेश्चंस, वैसे इसमें आप इसको पढ़कर देखिए, प्रश्न है यहाँ पर आपके सामने है, थोड़ा इसके बारे में जानकारी लेकर आइए अगले वीडियो तक। तो अगले वीडियो तक बने रहिए, इस प्रश्न का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक प्लस शेयर तो बनता है हम जैसे और आप जैसे ASSISTANT PROFESSOR के लिए। और सब्सक्राइब नहीं किया, लाल बटन नहीं किया है तो कर दीजिए, और बेल आइकन हिट नहीं किया है तो कर दीजिए, और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए कि वीडियो आपको कैसी पसंद है और कंटेंट आपको किस तरह का और चाहिए। अगर आप कमेंट करेंगे कंटेंट के बारे में, वीडियो के बारे में, तो फिर और अच्छा वर्क करने का हमें आपसे मोटिवेशन मिलेगा। चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।